कि तेरे बिन सा हुआ अधूरा कोई सा हुआ जो पहले कुछ कम था।
ऑलराइट गाइस, तो आपने भी स्टार्टिंग में देखा ये वाली सेम लिरिक्स वीडियो एडिट करना मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो आप भी इस टाइप की वीडियो क्रिएट करके अपने रील को वायरल करना चाहते हो तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ओके, तो सबसे पहले आपको वीपीएन से कनेक्ट कर लेना। ओके, तो मैं किसी वीपीएन से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो वीपीएन कनेक्ट हो चुका है हमारा। अब हमें Capcut ऐप को ओपन करना। ओके, तो Capcut ऐप ओपन हो चुका है। आपको अगर Capcut चाहिए होगा तो मेरे Teligram पे मिल जाएगा। ओके, तो Teligram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Capcut ओपन करने के बाद से न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे टैप करना। ओके, एंड हमें गैलरी से तीन चार Photo को ऐड कर लेना। इस टाइप की Photo आपको कहाँ पे मिलेगी वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहना। तो मैं यहाँ से तीन चार फ़ोटोज़ को ऐड कर लेता हूँ। ओके, तो एक Photo, जो भी Photo अच्छा लगे, ठीक है, ये ज़्यादा बेस्ट है। और एक मैं ये ले लेता हूँ, ठीक है, तीन Photo हो गया। अब यहाँ पे एचडी वाला ऑप्शन मिलेगा, इसको टिक करना ना भूलना, ठीक है, ऐड कर लेना है। Photo ऐड हो जाएगी। अब हमें इसको रील वाली रेशियो देना, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे में रेशियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, नाइन बाई सिक्सटीन का रेशियो लेना है जो कि टिकटॉक का, ठीक है। इससे रील वीडियो पे अपलोड कर सकते हो। अब हमें Photo को एडजस्ट करना है, तो फर्स्ट Photo पे टैप करके टू फिंगर से इस टाइप से जूम कर लेना है। इसी टाइप से सारे Photo को चेक कर करके हमें एडजस्ट करना है, ठीक है। तो इस Photo, ये Photo ऑलरेडी एडजस्ट है। एंड पॉइंट पे वाटरमार्क रहता है तो इसे डिलीट करना ना भूलना, नहीं तो वीडियो में यार वाटरमार्क दिखेगा। ओके, अब हमें Photo पे टैप करना, फर्स्ट Photo पे। Then हमें क्या करना है, एस्थेटिक लुक देना है इसे, ठीक है। तो एडजस्ट वाले पे टैप करना है और हमें यहाँ पे शार्पन वाले ऑप्शन पे टैप करके, ठीक है, शार्पन को फाइव के राउंड में बढ़ाना, ठीक है। और जस्ट आपको ब्राइटनेस पे टैप करके डाउन कर देना ब्राइटनेस को, तो Photo के अकॉर्डिंग कर लेना। तो मैं यहाँ पे टेन रख लेता हूँ, ठीक है, minus ten and apply to all कर देना और ओके कर देना। तो ये सारे में अप्लाई हो जाएगा इस टाइप से। इस Photo का और ज़्यादा थोड़ा सा हमें करना है, तो then हमें क्या करना है, सब में सेम ही मैंने किया था, तो एडजस्ट वाला ऑप्शन पर टैप करके थोड़ा सा और इसकी ब्राइटनेस को हमें कम करनी है, ठीक है, सिक्सटीन कर लिया। Photo के अकॉर्डिंग आप लोग को करनी है, ओके कर देना है। तो इतना काम करने के बाद से अब हमें इस पर म्यूज़िक ऐड कर लेना। ओके, तो ऐड ऑडियो का ऑप्शन आपको नीचे में मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके हैशटैग पे टैप करना है और हमें उस रील को यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसकी म्यूज़िक चाहिए, ऐड कर लेना। ओके, तो सिंपल सा प्रोसेस था। अब हमें क्या करना है, इसको होल्ड करके स्टेप्स आगे पीछे रहेगा तो स्टार्टिंग पॉइंट पे रख लेना, फिक्स कर लेना। Then हमें क्या करना है, इस पर बीट मार्किंग कर लेनी। ओके, तो म्यूज़िक पर टैप करके नीचे में आपको बीट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और हमें दो तीन लाइन सॉन्ग की छोड़ के, ठीक है, एक बीट कर लेनी है जहाँ भी लाइन ड्रॉप हो रही है, जैसे मैं प्ले करता हूँ, ठीक है। मैं एक बीट कहाँ पे लगाऊंगा आपको दिखा दे रहा हूँ।
तेरे आधा सा हुआ।
देख सकते हैं आधा सा हुआ यहाँ से, ठीक है, तेरे बिन आधा सा हुआ। इसी एक बीट मैं ऐड करूँगा, इसी टाइप से आपको प्ले कर करके बीट लगा लेना है, ठीक है। एक बीट मेरा यहाँ पे है, ओके। तो मैं दो ही बीट ऐड किया हूँ, ठीक है, क्योंकि वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, आप लोग को समझाने के लिए इतना काफ़ी है, ओके। तो फर्स्ट Photo पे टाइप करना है, बीट के अकॉर्डिंग इसको सेट करना है, ठीक है, फर्स्ट बीट पे, देन इसको सेकेंड बीट पे, और इसको थोड़ा सा इतना रख लेता हूँ, और एक्स्ट्रा म्यूजिक रहेगी तो इसको मैं स्प्लिट करके डिलीट कर दूंगा, ओके। अब दो Photo के बीच में आपको ये जो गैप दिख रहा है, ठीक है, इस पर क्लिक करना है, देन थोड़ा सा वेट करना है, ओके। और यहाँ पे आपको ब्लैक फेड मिल जाएगा, ओके। तो इसे अप्लाई करना है ब्लैक फेड को, स्पीड को 0.5 सेकेंड रखनी है, और यहाँ पे अप्लाई टू ऑल ऊपर में आ जाएगा, ठीक है। तो सब में ये अप्लाई हो जाएगा। अरे यार इस पर नहीं हुआ, अप्लाई टू ऑल पे क्लिक नहीं हुआ, ओके अब हो चुका है, देख सकते हैं। तो इस टाइप से ये ब्लैक फेड होगा, ठीक है, जब यहाँ पे Photo चेंज होगी तो इस टाइप से कर लेना है आपको। अब हमें क्या करना है, इस पर टेक्स्ट को ऐड करना है। तो टेक्स्ट ऐड करने के लिए टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऐड ए टेक्स्ट करना है, और जैसे सॉन्ग की लाइन है तेरे बिन आधा सा हुआ, ठीक है। तो पहले मैं टाइप करूंगा कि तेरे बिन, ओके, कि तेरे बिन, इस टाइप से टाइप कर लिया हूँ। अब ये नॉर्मल है, इसमें कुछ भी इफेक्ट या फॉन्ट ऐड नहीं है, तो मैं सब कुछ आपको बताऊंगा। यहाँ पे वीडियो आप ध्यान से देखना, ठीक है, यहाँ पे समझ जाओगे तो आपके लिए वीडियो बहुत ईजी हो जाएगी एडिट करने के लिए। तो बैक करना है, देन आपको फॉन्ट का ऑप्शन स्टार्टिंग में मिल जाएगा, ओके। तो ऐड फॉन्ट पे मैं टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दो फॉन्ट का यूज़ करूँगा, फर्स्ट फॉन्ट है अमेरिकन कैप्टन और सेकेंड फॉन्ट है रिथिगोस। तो दोनों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, टेंशन ना लो, ओके। तो अमेरिकन कैप्टन फर्स्ट में मैं अप्लाई करना, ओके। अब स्टाइल पे आना है, अब हमें इसमें शैडो देना, ठीक है। तो शैडो का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, शैडो पे टाइप करके ब्लैक कलर लेना, ठीक है। ओपेसिटी को हमें कम करना है, 14 या 15 के अराउंड में रख लेना है, ठीक है। तो मैं 15 रख लिया हूँ, ब्लर को 9 या 10 के अराउंड में रख लेना, ओके, 8 रख लिया हूँ। तो इतना कर लेना। अब हमें क्या करना है, टू फिंगर से या सॉरी फर्स्ट फिंगर से ही हो जाएगा, ठीक है। एक फिंगर से इस टाइप से इसको जूम करना, बड़ा थोड़ा सा करना, जहाँ पे ऐड करना होगा यहाँ पे ऐड करना। जैसे मान लो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, ओके। तो यहाँ पे ऐड कर लिया हूँ। और हाँ, ध्यान रखना आपको एक ही टेक्स्ट को एडिट करना है, बाकी किसी को आपको एडिट नहीं करना, ठीक है। तो मतलब थोड़ा सा चेंज, आपको बस लाइन चेंज करनी, फॉन्ट चेंज करनी है, तो मैं बताऊंगा, अब वीडियो बस स्किप ना करना, ओके। तो कि तेरे बिन हो गया, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है कि तेरे बिन, जैसे कि जिस लाइन का कलर हमें चेंज करना, फॉन्ट चेंज करना, उसको हाईलाइट करना। तो जैसे इस टाइप से तेरे का मैं चेंज करूंगा, ठीक है। तो तेरे को मैंने इस टाइप से स्क्रीन पे देख सकते हो होल्ड किया हूँ, तो इस टाइप से आ गया। स्टाइल पे आना और टेक्स्ट पे आना, सॉरी, ठीक है। अब इसके बाद से हमें क्या करना है, ये वाला कलर लेना, ओके। तो मैं येलो ले लिया हूँ तेरे में, टेक्स्ट पे आपके, ठीक है। टेक्स्ट का एडिटिंग करना है तो टेक्स्ट पे आना एंड फॉन्ट वाले ऑप्शन पे टाइप करके ऋतिक को सेलेक्ट करना है। तो जस्ट ये जो भी हाईलाइट मैंने किया उसका ही कलर और फॉन्ट चेंज होगा। तो इस टाइप से करना है। एनिमेशन पे आने के बाद हमें क्या करना है, इस पर एक एनिमेशन देना है, तो जिसका नाम है फ्लिकर, ठीक है। फ्लिकर आपको मिल जाएगा। तो स्पीड को वन सेकेंड रख लेना, zero one point zero second. Then out में आना है, आउट में आने के बाद से फेड आउट अप्लाई कर लेना, ठीक है। तो जस्ट इतना ही करना, ओके कर देना। तो फर्स्ट जहाँ पे बीट रहेगी तो वहाँ पे ले जाना, ओके, इस टाइप से। तो देख सकते हैं स्क्रीन पर मैं दिखा दूँ, ये फर्स्ट लिरिक्स जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है गाइस। तो इस टाइप से हो गया। तो कि तेरे बिन और एक है आधा सा हुआ, ठीक है। तो आधा सा हुआ यहाँ से स्टार्ट हो रही है, तो हमें क्या करना है, इसे कॉपी कर लेना है जस्ट। तो डुप्लीकेट का ऑप्शन आपको नीचे मिलेगा, डुप्लीकेट करना है, इसे थोड़ा सा आगे लेके आना इस टाइप से कि तेरे बिन आधा सा हुआ जहाँ से स्टार्ट हो रहा होगा, ठीक है। और इसको फर्स्ट एंड सॉरी फर्स्ट जो भी पॉइंट है, ठीक है, बीट मार्किंग उसके एंड तक रखना है। अब कि तेरे बिन, ठीक है, और यहाँ पे हमें ऐड करना आधा सा हुआ, ओके। तो मैं टाइप कर लेता हूँ आधा सा हुआ, ओके। इस टाइप से स्क्रीन पे थोड़ा सा नीचे करना है। अब सा को हमें हाईलाइट करना है, तो इस टाइप से सा में आना, फॉन्ट में आना और फॉन्ट थ्री को लेना, ओके। अब स्टाइल में आना है। अब हमें कलर यहाँ पे कौन सा लूँ, रेड ले लेता हूँ, ओके, बेस्ट है। अब जस्ट कुछ नहीं करना, एनिमेशन इसमें ऑलरेडी चेंज हुआ हुआ है क्योंकि मैंने डुप्लीकेट किया था। अब दोनों टेक्स्ट को हमें अच्छे से छोटा बड़ा जितना भी साइज आपको रखना होगा, यहाँ रखना, नीचे रखना, ऊपर रखना, जहाँ रखना यार लगा सकते हो। और दोनों टेक्स्ट को इस टाइप से करके ऊपर नीचे मैं थोड़ा सा करता हूँ, थोड़ा सा और ये छोटा होगा, बस इतना कर लेना है। तो ये फर्स्ट टेक्स्ट एडिट हो चुकी है कि तेरे बिन आधा सा हुआ, ओके। अब है आगे अधूरा कोई वादा सा हुआ, ओके। तो हमें जस्ट दोनों को कॉपी कर लेना, फर्स्ट पे टैप करना है, फर्स्ट टेक्स्ट के लेयर पे डुप्लीकेट करके नीचे आ जाएगा, तो इसको होल्ड करके अगले बीट पे लाना है, ओके। इसको भी क्या करना है, हमें कॉपी करना है डुप्लीकेट और आगे ले आना है, ठीक है। तो इसी टाइप से आप लोग को चेंज कर लेनी है। तो चेंज करने का प्रोसेस बता ही दिया होगा कि तेरे बिन, ओके। तो इस पर डबल टैप करना है और यहाँ पे आधा सा हुआ हो गया, अधूरा कोई वादा, ओके। तो अधूरा, एक मिनट, टाइपिंग गड़बड़ आ जाती है, अधूरा कोई वादा। इसी टाइप से मैं कोई को हाईलाइट करूँगा, देन स्टाइल में इसका कलर ये रखूँगा येलो, देन फॉन्ट चेंज कर दूंगा, अधूरा कोई, ओके। और इसको इस टाइप से थोड़ा सा ऊपर रख देता हूँ, ठीक है, अधूरा कोई। अब जहाँ से वादा सा हुआ स्टार्ट हो रहा, यहाँ से हो रहा, ठीक है। तो अधू, अधूरा कोई वादा सा हुआ, तो मैं इसमें सा हुआ ऐड कर लेता हूँ, ओके, सा हुआ। अब हुआ को मैं हाईलाइट कर देता हूँ, देन इसका कलर ये वाला रख लेता हूँ, ठीक है। फॉन्ट ऋतिकोस जस्ट हो चुका है गाइस, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, इस टाइप से कर लेना। तो इसी टाइप से आपको आगे भी अगर टेक्स्ट लेनी होगी तो ले लेना। जस्ट मैं आपको बता दूं, देख सकते हैं इस टाइप की ये एडिटिंग हो चुकी है बहुत ही अच्छे स्टेप में। तो इस टाइप से अधूरा कोई वादा सो ओके, जो कि कितना खतरनाक लग रहा है। अब हमें इस पर एक इफेक्ट ऐड करना है, तो इस टाइप से आगे भी लिरिक्स होगी तो आप लोग टाइप कर लेना, नहीं तो मैं बताऊंगा तो बहुत ही ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे इफेक्ट वाले ऑप्शन पे टाइप करना। और हाँ गाइस यार नॉइज़ आ रहा होगा बैकग्राउंड में तो प्लीज़ अवॉइड करना। तो वीडियो इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, देन यहाँ पे आपको ऊपर साइड में स्क्रॉल करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको डिस्टोर्शन मिलेगा, तो डिस्टोर्शन पे टैप करना है। ओके, तो ये स्टार्टिंग में रिपल डिस्टोर्शन, तो ये हमें ऐड करना है, जस्ट इसको ओके करना है। अब इसके लेयर को खींच के एकदम से खींचना है और एंड पॉइंट तक ले आना। ओके, अब इसको एडिट करना है, एडिट करना ना भूलना, तो एडजस्ट वाला ऑप्शन पे टैप करना है और शार्पन को हमें ज़ीरो कर लेना। ओके, ब्लर को हमें क्या करना है गाइस, नाइन का राउंड में रखना है, नाइन टेन के। साइज़ को थोड़ा सा कम करना है टेन, देन स्पीड को भी टेन रख लेना। ओके, तो टेन रख लेता हूँ। अरे यार हो जा, अरे हो जा भाई, हाँ टेन हो चुका है। इंटेंसिटी को इतना रखूँगा, ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव कर लेता हूँ। देन ट्विस्ट को हमें क्या करना है, थर्टी के राउंड में रख लेना। ओके, तो इतना करके ओके कर देना। तो जस्ट बहुत ही इजी स्टेप में काफ़ी अच्छी वीडियो मेरी एडिट हो चुकी है। तो आप लोग को इस टाइप से एडिट कर लेना है। देन जब रेडी हो जाए तो एक्सपोर्ट कर लेना है। तो एक्सपोर्ट करने का तरीका आपको पता होगा, हमें फोर के में कर लेना है, तो टेन एट्टी पी पे क्लिक करके यहाँ पे रेजोल्यूशन को फोर के पे करना है, फ्रेम रेट को फिफ्टी या सिक्सटी कर लेना। ओके, और यहाँ पे एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन पे टैप करके सेव कर लेना है। तो वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करना ना भूले, अभी से जाके जल्दी से लाइक का बटन दबा दो और एक प्यारा सा कमेंट कर दो। और चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।